हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे आज हम अपने नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास की पूरक परीक्षा जो 8 मई को होने वाली उसके बारे में। जिन विद्यार्थियों के दो सब्जेक्ट या एक सब्जेक्ट में आपके पूरक यानी सप्लीमेंट्री परीक्षा आ गई है, उनके जो एग्ज़ाम है आपके 8 मई से स्टार्ट होंगे। जिला समान परीक्षा के तहत 9वीं और 11वीं कक्षा की पूरक परीक्षाएं 8 मई से शुरू होगी। यह परीक्षाएं 15 मई तक चलेगी और रिजल्ट जो है 16 मई को घोषित किया जाएगा। पूरक परीक्षा के प्रश्न पत्र स्कूली स्तर पर ही तैयार किए जाएंगे। कहने का मतलब जो आपकी सप्लीमेंट्री होगी उसका पेपर आपके बाहर से नहीं आएगा, आपके विद्यालय के जो अध्यापक है वही तैयार करेंगे। पूरक परीक्षा अधिकतम के लिए दो विषयों में ही दी जा सकेगी। आपके अगर दो विषयों में पूरक परीक्षा आए तो ही आप ये पेपर दे पाएंगे, इससे ज़्यादा होता है तो वो फेल माना जाएगा और जो विद्यार्थी फेल हो चुके हैं उनको वापस उसी क्लास में बैठना पड़ेगा। तो जिनको पूरक परीक्षा आई है उनके लिए वापस पेपर बनेगा। अभ्यर्थी को 36% अंक लाना ज़रूरी है। कहने का मतलब आपके पेपर आएगा 100 नंबर का, उसमें से आपको 36 नंबर लाने पड़ेंगे। 100 नंबर के पेपर में आपको 36 नंबर लाने पड़ेंगे, तब आप पास माने जाएंगे। तो ये न्यूज़ आपके जिन भी विद्यार्थी या मित्र है आपके क्लास में है कोई आस पड़ोस में जिनके पूरक परीक्षा यानी सप्लीमेंट्री आ चुकी है, उनको ये ज़रूर बताएं कि उनके एग्ज़ाम 8 मई से होंगे, ताकि वो एग्ज़ाम को पास करें और नेक्स्ट क्लास में बैठने के योग्य बन सके। ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।